हेलो गाइस, तो हम बात करने वाले हैं reliance power के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर फोर का result आ चुका है सामने, तो कैसा रहा इस कंपनी का result वही आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं दिया है, तो कितने रुपीज़ का दिया है, कब तक हमारे अकाउंट में आ जाएगा, वो भी डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो के अंदर। तो ये वीडियो ज़रूर से अंत तक देखते रहना। reliance power की बात करें तो इस कंपनी के results आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है, कंसोलिडेटेड result है, सारी अमाउंट्स result के अंदर लैक्स के अंदर बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर कंपनी के results को कंपेयर करेंगे। सबसे पहले यहाँ पर कंपनी की इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का total income one lakh eighty seven thousand C eight hundred forty lakh rupees का कंपनी का टोटल इनकम देखने को मिल जाता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी की इनकम में लगातार ग्रोथ है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर आप लोग देखोगे तो कंपनी के इनकम में डाउनफॉल देखने को मिल जाता है। कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ मटेरियल कंजप्शन में मेजोरिटी एक्सपेंस जाता है। बाकी इस कंपनी का टोटल एक्सपेंस इस क्वार्टर के अंदर two lakh fifty two thousand five hundred two lakh rupees के आसपास का कंपनी का नेट यहाँ पर एक्सपेंस देखने को मिल जाता है। ये जो एक्सपेंस है वो है ना, वो कंटिन्यूस बढ़ रहा है। कंपनी के यहाँ पर जो प्रॉफिटेबिलिटी होने की पॉसिबिलिटीज़ वो कंटिन्यूस डाउन हो रही है। आप लोग देखोगे कंपनी की जितनी ज़्यादा इनकम नहीं बढ़ रही ना, उसके दुगने तेज़ी से यहाँ पर कंपनी के एक्सपेंसेस बढ़ते हुए नजर आ रहा है। इसी साथ साथ ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर भी कंपनी की इनकम घटी है, एक्सपेंस बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। इसकी वजह से कंपनी के ऑपरेशन एंड यहाँ पर से कंटिन्यूस ऑपरेशन डिसकंटिन्यूस ऑपरेशन का आप लोग नेट प्रॉफिट मिलाकर आप लोग देखोगे तो इस कंपनी का यहाँ पर कंपनी के losses देखने को मिल जाता है। कंपनी ने यहाँ पर से fifty five thousand five hundred eighteen lakh rupees का कंपनी ने लॉस जनरेट किया है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के losses के अंदर लगातार इजाफा आ रहा है। ईयर ऑन ईयर बेस के ऊपर आप लोग देखोगे results तो भी वहाँ पर losses बढ़ रहे हैं। कंपनी ने कोई भी प्रकार का डिविडेंड का अनाउंसमेंट नहीं किया है। इसी के साथ साथ कंपनी ने यहाँ पर से आप लोग देखोगे अर्निंग पर शेयर भी देखोगे तो कंटिन्यूस डाउन हो रहा है। तो ये एक कंपनी यहाँ पर डाउन ट्रेंड में जा रही है। जो आप लोग इस कंपनी के अंदर इन्वेस्टेड हो ऑलरेडी तो ज़रूर से इस कंपनी के अंदर प्रॉफिट बुक करके चल सकते हो। जो प्रॉफिट में हो तो, जो आप लोग प्रॉफिट में नहीं हो इस कंपनी के अंदर कॉस्ट टू कॉस्ट निकल रहे हो या यहाँ पर पाँच दस परसेंट के आसपास का लॉस हो रहा है तो लॉस को भी बुक करके कोई अच्छी कंपनी के अंदर पैसा डालो। अभी अच्छा मार्केट क्रैश का अपॉर्चुनिटी है, बाद में यार शायद आप लोगों को अपॉर्चुनिटी अपॉर्चुनिटी ना मिले, ठीक है। तो ये चीज़ ज़रूर से याद रखना। बाकी आपको क्या लगता है वो मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में। जो वीडियो पसंद आए तो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। और कोई कंफ्यूजन हो इस कंपनी के रिगार्डिंग या कोई और कंपनी के रिगार्डिंग तो भी बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। चलो बस गुड बाय ऑफ गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। Result यहाँ पर ठीक ठाक रहा है, कुछ ज़्यादा अच्छा result नहीं है। हो सकता है आने वाले समय में कंपनी के शेयर में क्रैश देखने को मिले, तो तैयार रहना, ठीक है। चलो गुड बाय। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना यार।